हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो Electric Potential हम लोग बढ़ चुके हैं electrostatics में अगर हम बात करें तो, ठीक है। अब इससे आगे बढ़ते हैं। तो Electric Potential क्या होता है ये समझ लिया, अब इसके डिफरेंट एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं वो देखते चले जाते हैं, ठीक है। तो अगर मैं अभी यहाँ तक बता दूँ तो Electric Potential के लिए आपने एक फॉर्मूला पढ़ा जो आया के क्यू अपॉन आर, बट ये था पॉइंट चार्ज के लिए, it was derived for point charge. अगर एक पॉइंट चार्ज होता है तो due to that point charge at a distance R हमारे पास ये Electric Potential होगा, ठीक है। और अब इसका देखा था आपने जो यूनिट लिखा था हमने वो क्या हो गया था, देखो joule per coulomb, joule per coulomb या फिर हम वोल्ट कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब हम लोग बात करेंगे अगर हमारे पास स्फेरिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है और वो शेल पे है, ठीक है, तो क्या हो सकता है, उस पर क्या-क्या चीज़ें लिख सकते हैं, क्या ग्राफ हो सकता है, वो सारे पॉइंट्स मैं समझाता हूं आपको, ठीक है। तो हमें एक चीज़ हमें समझ के रखना है, ऑल्दो इसका जो derivation है ये हम गॉस थ्योरम में पढ़ेंगे कि अगर हमारे पास स्फेरिकल शेल है, ठीक है, इसके तुरंत बाद वो आएगा, तो अभी आपको वो फॉर्मूला याद रखना है और ये क्यों आता है तो इसका ढंग से जो एक्सप्लेनेशन है ये आपको गॉस थ्योरम में मिल जाएगा, ठीक है। ऑल्दो इसको हम लोग क्या करते हैं ग्रेविटेशन वाले शेल थ्योरम से कंपेयर करके लिख लेते हैं, बट करने की जरूरत है जब हमारे पास ऑलरेडी गॉस थ्योरम है तो। तो अगर हमने यहाँ पे रेडियस आर लिख दिया और आर रेडियस के एक Charged Shell पे जो टोटल चार्ज है ये अगर क्यू है, ठीक है, तो अबाउट द फील्ड जो आपको एक फॉर्मूला याद रखना है या ध्यान में रखना है, तो देखो at a distance R from the centre, ठीक है, जो हम फील्ड लिखेंगे वो कितना हो जाएगा, K Q by R square, K Q by R square. But इसका ख्याल रखना है when R is greater than capital R, जब आर जो है रेडियस से ज़्यादा होगा तो हम ये लिखेंगे, और अगर कम होगा तो ज़ीरो लिखेंगे। अगर आर जो है वो रेडियस से कम हो जाए तो ज़ीरो लिखेंगे, मतलब इनसाइड दिस शेल जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या है, ज़ीरो। इसका बिल्कुल ध्यान रखना है हमें, ठीक है। तो अब, अ, एक पॉइंट समझ लीजिए कि भाई फील्ड तो है बट फील्ड कैसे बिहेव कर रहा है। तो आप इसको ये मान के चलो कि ये कुछ ऐसा होता कि अगर यहाँ पे सेंटर पे एक पॉइंट चार्ज होता तो जैसा फील्ड बन रहा होता बिल्कुल वैसा ही फील्ड बन रहा होगा, ठीक है। तो देखो अगर मैं फील्ड लाइंस दिखाऊं तो वो कुछ इस तरह से भाग रहा होगा बेटे जी, अगर मैं फील्ड लाइंस दिखाऊं तो वो कुछ इस तरह से भाग रहा होगा, ठीक है, ऐसा।
तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हो गया और ये तो ये इंफॉर्मेशन हमें यूज करना है। तो याद रहेगा, श-, अगर हम लोग एक Charged Shell की बात करें तो inside the shell due to that shell field would be zero, and outside the shell की बात करें तो फील्ड को हम के Q by R square लिख सकते हैं। अब अगर हम डेफिनेशन पे जाएँ और इस डिराइव्ड फॉर्मूले पे जाएँ तो आपको कोई भी दिक्कत समझ नहीं आएगी। दिक्कत समझ नहीं आने का मतलब क्या होगा कि if you talk about the potential due to shell तो क्या होगा, अब समझते हैं। अब हम लोग निकालते हैं potential. अब हम लोग बात करते हैं potential की, ठीक है, ड्यू टू Charged Shell. अब इसके क्या-क्या पॉइंट्स हो सकते हैं वो सब मैं सिखा दूँगा आपको, बिल्कुल परेशान होने का कोई मामला नहीं बनता है। तो अब अगर आप देखो potential due to charge shell अगर लिखना है तो सबसे पहले हम लिखते हैं आउटसाइड द shell, ठीक है, आउटसाइड द shell, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब clearly when R is greater than capital R. अब आप जरा सोचो कि अगर हमारे पास एक शेल है, हमारे पास एक शेल है सर, देखना ध्यान से समझना, और ये चार्ज है पूरी तरह से, ये Charged Shell है बॉस, तो इस पे चार्ज क्यू दिया हुआ है, तो इसके वजह से अगर हम फील्ड की बात करते हैं तो बाहर है। अब potential क्या था? Potential यही तो था ना, इंफिनिटी से यहाँ तक लाने में जो वर्क होगा, तो इंफिनिटी से यहाँ तक लाने में पर यूनिट पॉजिटिव चार्ज जो एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन होगा वही तो potential होगा। And if you talk about the electric field, there is no difference between the field generated by a point charge and this shell. अगर हम शेल के बाहर की बात कर रहे हैं तो भाई यहाँ पे देखोगे तो भाई फील्ड बिल्कुल वैसा ही लग रहा है जैसा वहाँ लग रहा था। तो अगर मैं इसको इंफिनिटी से यहाँ तक लाता हूँ, देखना ध्यान से समझना, पी पॉइंट तक, तो पी पॉइंट तक लाने से पहले ये कहीं एक्स तक पहुँचा होगा, तो एग्जैक्टली वही derivation काम आएगा जो तुमने पॉइंट चार्ज के लिए लिखा था, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ई उतना ही लग रहा होगा जितना यहाँ पे अगर हम ई की बात करते हैं, it is simply K Q by R square, sorry X square, क्योंकि हमने ये एक्स एज्यूम किया हुआ है, डी एक्स के लिए वर्क डन लिखे और उसको इंटीग्रेट कर लें, ठीक है सर। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो पी पॉइंट पे जो potential होगा वो कितना हो जाएगा, के क्यू बाय आर, याद रहेगा। तो अगर हम लोग Charged Shell की बात करते हैं तो आउटसाइड द shell जो potential है ये कितना है, के क्यू बाय आर। एग्जैक्टली जो पॉइंट चार्ज के लिए फॉर्मूला वैलिड था वही यहाँ पे भी लग गया, कहीं से कोई पंगा नहीं है सर, बहुत बढ़िया। अब अगर आप देखो तो दूसरा पॉइंट आता है इनसाइड द shell, ठीक है। अगर हम इनसाइड द shell की बात करें तो इनसाइड द shell में अगर आप देखोगे तो क्या होगा, तो इनसाइड द shell अगर देखो तो क्या हो जाएगा जरा सोचिए। अब कई लोग इसमें जल्दबाजी में बोलते हैं zero, why? Because field is zero. No, जो कुछ भी बोलते हैं एक प्रॉपर उसका ग्राउंड होना चाहिए, ठीक है, based on concept, theory, established theory होना चाहिए। तो अब अगर मैं इस फॉर्मूले से देखूँ तो यहाँ से अगर मैं ऑन द सरफेस पे potential की बात करूँ तो clearly it is K Q by R, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अगर मैं एट द सरफेस लिखूं potential, ठीक है जी, एट द सरफेस अगर potential लिखूं, it is definitely K Q by R, कोई पंगा नहीं है सर, ग्रेट। अब जरा सोचो इसके अंदर फील्ड जीरो है, इट मींस ये इंश्योर करेगा कि change in potential must be zero because field is zero. और जब भी हम चेंज इन potential की बात करते हैं तो वो कहीं ना कहीं से फील्ड से जुड़ा होता है। या तो हम फील्ड के परपेंडिकुलर चले तब भी चेंज इन potential जीरो मिलता है, जो ऑलरेडी बात कर चुके हैं, या फिर ऐसी जगह पे मूव करे जहाँ फील्ड एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है तो potential में कोई चेंज नहीं आएगा। इट मींस इन्फिनिटी से सरफेस तक जो लाने का वर्क था वही रह जाएगा। उसके बाद अंदर आप कहीं भी मूव करो, किसी से कहीं भी किधर, किधर भी जाओ तो कहीं भी कोई चेंज नहीं आने वाला है। अगर हम potential की बात करते हैं, it means inside this shell जो potential में चेंज है वो जीरो है। इट मीन्स कहीं पे भी चले जाए हमारे पास potential K Q by R ही रह जाएगा, मतलब यूनिफॉर्म potential मिलेगा। अगर हम देखें तो यूनिफॉर्म potential मिलेगा अगर हम इनसाइड द shell की बात करें। Why? Because field is zero. तो आप सेंटर पे बात करो कहीं भी तो inside the shell when R is less than capital R और equals to R, in both cases हमारे पास यही रहेगा। तो शेल के लिए potential कैसे निकालते हैं आपको ये मेरे ख्याल से समझ आ गया, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप यहीं से देखते हो तो बड़ा एक, अ, इंपॉर्टेंट ग्राफ होता है, ठीक है। अगर हम potential V से लिख दें वर्सेस डिस्टेंस लिखें for the shell, charged shell की अगर बात करें तो देखो जब वो बाहर था सर, जब रेडियस तक गए, जब रेडियस तक गए आप तो ये potential बिल्कुल फिक्स था, potential फिक्स था, कितना? के क्यू बाय आर। किसी भी पॉइंट पे गया, सेंटर पे गए, सेंटर से आगे सरफेस तक यही रहा। लेकिन इसके बाद ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर हो गया। तो इसके बाद हम जब लिखते हैं तब ये क्या हो गया, जो हमारा potential है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर हो गया, because the potential, the formula is K Q by R, और वो डिक्रीज होने लग गया। तो ये देखो ये ग्राफ काम आएगा और इनफाइनाइट डिस्टेंस पे जाकर के क्या हो जाएगा, जीरो। तो अगर जब भी हम लोग शेल के लिए, ठीक है, हम लोग Charged Shell के लिए potential की बात करते हैं तो क्या फॉर्मूला था, कैसे आना था, समझ आ गया, मुझे लगता नहीं कि कोई डाउट होना चाहिए। अब कैसे इसको प्रॉब्लम में यूज करना है वो मैं अभी समझा देता हूं।
तो जब भी आप देखते हैं तो हमेशा आप देखोगे, देखना ध्यान से समझना कि भाई अगर हम potential की बात करते हैं, so potential is a kind of scalar quantity, ठीक है। ये क्या है? Potential स्केलर क्वांटिटी है, इसमें कोई डाउट नहीं है सर। Potential क्या है? स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। तो जब भी हमारे पास ऐसा कुछ हो, जब बहुत सारे, अ, चार्जेस हों, अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशन हो, नेट potential निकालना हो तो सबके लिए अलग-अलग निकाल के फिर हम उसको ऐड कर दें। तो एक सिंपल एग्जांपल दे रहा हूँ जहाँ से आपका एक अप्रोच डेवलप हो जाएगा सर। तो अगर मैंने यहाँ से दिया आर वन और इसको चार्ज दे दिया क्यू वन, अब देखो पॉजिटिव चार्ज था इसलिए प्लस लिखा, अगर कहीं पे नेगेटिव चार्ज हो तो हमें माइनस potential लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको हमने क्यू वन लिख दिया जी। अब मान लो एक, अ, इसको और सरफेस इन्वेलप कर रहा है, ठीक है, इसका रेडियस जी हो गया आर टू, इसका रेडियस हमने आर टू लिख दिया और इस पर कुछ माइनस चार्ज दे दिया सर, ठीक है, ताकि कोई पंगा ही ना रहा बच्चे से, ठीक है। किस तरह से हमें आगे बढ़ना है वो ध्यान से देखिएगा, और ये सभी चीज़ें कैपेसिटर में बहुत काम आनी है सर। तो इसको हमने माइनस क्यू टू लिख दिया। एक और सरफेस दे देते हैं, ठीक है जी, एक और सरफेस दे देते हैं, इसको पिंक से डाल देते हैं, ठीक है। ये तो ये वाला अब आर, रेडियस आर थ्री हो गया सर, और इस पे चार्ज जो हमने दिया प्लस क्यू थ्री, इस पे जो चार्ज दे दिया हमने वो प्लस क्यू थ्री दे दिया, देखो क्यू थ्री। तो तीन ये डिफरेंट चार्जेस हो गए, सबका रेडियस अलग-अलग दे दिया हमने। अब अगर आपसे कोई पूछता है कि बाहर potential कितना होगा आउटसाइड द सरफेस, ठीक है, तो यहाँ पे potential कितना हो जाएगा, तो ये बड़ा आसान क्वेश्चन होगा कि अगर मैं इस पी पॉइंट पे potential निकालना चाहता हूँ and that R is greater than even R three, मतलब सबसे बाहर है, तो सभी शेल के लिए पॉइंट चार्ज अज्यूम करके जो potential का फॉर्मूला होता है that is K Q by R, वो लिख दे और काम बन जाएगा, सबका एल्जेब्रिक सम लिख दे। तो देखो के, मैं सीधा लिखता हूँ यहाँ से ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना आए, के बाय स्मॉल आर, क्योंकि सबके लिए डिस्टेंस तो वही रह जाएगा सर। अब मैं यहाँ पे Q one minus Q two plus Q three कर लूँ तो समझ आएगा। तो यही potential हो गया अगर एकदम से बाहर चले जाएँ तो, ठीक है। अब अगर मैं कह दूँ कि नई चीज सबसे अंदर आ जाते हैं, यहाँ आते हैं, suppose we have a point, uh, S at a distance R, मतलब आर वन, ये सॉरी यहाँ पे मैं डिस्टेंस लिख देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रह जाए, मैं डिस्टेंस लिख देता हूँ ए, सॉरी। <coughs> <coughs> Sorry, where A is less than R one, A जो है आर वन से भी कम है, तब क्या होना लिखना होगा हमें? तो अगर ए आर वन से भी कम है, सबसे अंदर आ गए, अब हमें इस पॉइंट पे पोटेंशियल निकालना है जी। अब क्या होगा, सबके अंदर वाला ये पॉइंट है, तो एक एक करके हम लोग लिखते हैं कि अगर मैं इस सरफेस के लिए लिखूं तो इस वाले चार्ज के लिए लिखूं तो जो इसके सरफेस पे पोटेंशियल था वही अंदर होगा। तो मुझे क्या लिखना चाहिए सर, K Q one upon R one. फिर दूसरे के लिए आता है, इसका काम खत्म, दूसरे के सरफेस पे जो होता वही इनसाइड द शेल होता, तो minus K Q two by R two. वैसा ही तीसरे के सरफेस पे जो होता वही अंदर होता, तो plus K Q three upon R three. बस समझ आई बात। अब एक और पॉइंट ले लेते ताकि और क्लैरिटी आ जाए। अब यहाँ पे एक पॉइंट ले लिया सर, यहाँ पे एक पॉइंट जेड ले लिया at a distance of B. अब अगर यहाँ पे लिखना है तो देखो पहले स्फीयर के बाहर हैं आप, इन दिस केस जो बी है वो बहुत स्ट्रैटेजिकली दिया हुआ है, बी जो है वो आर वन से ज्यादा है, ठीक है, आर वन से ज्यादा है लेकिन आर टू से कम है, मतलब इन दोनों के बीच में है। तो अब अगर मैं उस जेड पॉइंट पे पोटेंशियल लिखना चाहता हूं तो पहले वाले स्फीयर के बाहर है, मतलब actual distance from the centre लिखना पड़ेगा। तो फ्रॉम द सेंटर लिखोगे so it would be K Q one upon R, R मतलब सॉरी बी, डिस्टेंस हमने बी रखा हुआ है वो बी लिख दिया। क्यों ऐसा लिखा? क्योंकि पहले स्फीयर के बाहर थे आप, लेकिन अगर हम दूसरे स्फीयर के बात करें तो उसके अंदर है, मतलब दूसरे स्फीयर के सरफेस पे जो पोटेंशियल होगा वही अंदर होगा, तो minus K Q two upon, अब देखो ये दूसरे का जो रेडियस है उसके अंदर है तो रेडियस लिखना पड़ेगा विच इज आर टू, और तीसरे के भी अंदर पॉइंट है तो क्या लिखना पड़ेगा, plus K Q three by R three. हो गया जी। मुझे नहीं लगता कि कहीं से भी कोई दिक्कत होनी चाहिए, आप सभी को यहाँ तक बातें समझ आ गई होंगी। तो जब भी हम electric potential की बात करते हैं और वो भी शेल की वजह से, तो किस तरह से लिखना है ये पता चल गया, कैसे लिखना है। अब इस पे, अ, बेस्ड कई सारे क्वेश्चन आएँगे, ठीक है। इसके तुरंत बाद जो, अभी इसके बाद जो लेक्चर आना है जिसमें हम लोग वॉल्यूम पे डिस्ट्रीब्यूशन देंगे चार्ज का, ठीक है, पूरे वॉल्यूम पे इक्वली अगर डिस्ट्रीब्यूटेड है, यूनिफॉर्मली या नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है चार्ज, तो पोटेंशियल कैसे निकलेगा, ठीक है, देन उसका उपयोग आगे करते चले जाएँगे। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक आप सभी को बातें बहुत अच्छे से समझ आ गई है, बट इसके, अ, क्वेश्चंस भी लगातार इसके साथ-साथ हम लोग करते चले जाएँगे, ठीक है। तो चलिए फिर आपसे मुलाकात होती है, ठीक है, ओके बाय, टेक केयर।